दोस्तों, हरियाणा पॉलिटेक्निक डिप्लोमा के फरवरी 2022 से जो एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं, उन सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जो विद्यार्थी किसी कारणवश कोविड की प्रॉब्लम की वजह से अपनी प्रॉपर तैयारी नहीं करने पाए थे, बोर्ड ने बहुत ही आसान पैटर्न के अकॉर्डिंग पेपर का कम्प्लीटली जो स्टेटस है वो बोर्ड ने प्रोवाइड किया है कि किस प्रकार बहुत आसान पेपर रहने वाला है, क्या पैटर्न रहेगा, वही इस वीडियो में हम दोस्तों बात करने वाले हैं। बोर्ड ने ये लेटर जारी किया है, question paper pattern for Feb 2022 board exam due to Covid. सात दो दो हज़ार बाईस का ये लेटर है। It is for the information of all stakeholders that keeping in view the COVID circumstances, the pattern of question paper has been modified for Feb 2022 exam. यहाँ पे बोर्ड ने क्लियर कर दिया है, कोविड की वजह से जो क्वेश्चन पेपर का जो पैटर्न है उसके मॉडिफिकेशन किया गया है, जो कि फरवरी 2022 में एग्जाम होने वाले हैं। उसमें चॉइसेस किस प्रकार से रहेगी वो आप इसमें नीचे देख सकते हैं। यहाँ पे इस इन्होंने एक लाइन क्लियर कर दी है जो कि नोट में लिखा है, the question paper pattern is applicable only for February 2022 board exam. February 2022 के जो बोर्ड एग्जाम होंगे केवल इन्हीं के लिए ये एग्जाम का पैटर्न है। हर बार ऐसा पैटर्न नहीं होने वाला है क्योंकि ये कोविड की वजह से है। इसी प्रकार बोर्ड ने यहाँ पे दिया है कि जो डिप्लोमा, डिप्लोमा इंजीनियरिंग के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए पैटर्न किस प्रकार का रहने वाला है। केवल ड्राइंग के पेपर को छोड़ के बाकी कंप्लीट जो इसमें रहने वाला है वो इसमें कुछ प्र, इस प्रकार से रहेगा। Existing pattern of 100 marks question paper, जो पुराना पैटर्न होता था वो कुछ इस प्रकार से होता था। पुराने पैटर्न में जो सेक्शन ए होता था उसमें आता था attempt any ten questions out of ten, दस में से दस करने होते थे, प्रत्येक क्वेश्चन का एक नंबर होता था। सेक्शन बी में कोई भी दस क्वेश्चन करने होते थे और उसमें दस ही वहां पे क्वेश्चन होते थे, वहां पे भी एक मार्क के वो क्वेश्चन होते थे। सेक्शन सी में अटेम्प्ट एनी ट्वेल्व क्वेश्चन, बारह क्वेश्चन होते थे फिफ्टीन में से, बारह क्वेश्चन करने के लिए होते थे फिफ्टीन क्वेश्चंस में से प्रत्येक जो क्वेश्चन थे उसके पांच नंबर होते थे। सेक्शन डी में कोई भी दो क्वेश्चन करने होते थे तीन में से और प्रत्येक जो क्वेश्चन था वो दस नंबर का होता था। रिवाइज जो पैटर्न है जो आपके 2022 के एग्जाम्स में आएगा, फरवरी 2022 एग्जाम में, सेक्शन ए जो कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे उसमें दोस्तों बहुत आसान पैटर्न रहेगा। एमसीक्यू जब क्वेश्चंस आएंगे तो बहुत बेनिफिशियल थिंग रहेगी। दस क्वेश्चन होंगे, दस के दस आपको करने रहेंगे, प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का रहने वाला है। सेक्शन बी ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा जिसमें आपको दस क्वेश्चन मिलेंगे, उसमें से आपको दस करने हैं और प्रत्येक जो क्वेश्चन रहेगा वो दो नंबर का रहने वाला है।
सेक्शन सी में आपको पंद्रह क्वेश्चन मिलेंगे, कोई भी उसमें से दस करने हैं, छः नंबर का एक क्वेश्चन वहाँ पे रहने वाला है। इसी प्रकार सेक्शन डी में एक क्वेश्चन आपको करना है जबकि तीन मिलेंगे। तो आप देख सकते हैं सबसे पहला तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बहुत आसान हो जाता है विद्यार्थियों के लिए उसको अटेम्प्ट करना। इसके अलावा जो सेक्शन थर्ड है या सेक्शन बी भी हम देख सकते हैं, पहले सेक्शन बी होता था वो एक एक नंबर क्वेश्चन होते थे, अब उन्हीं क्वेश्चंस को उतने ही छोटे आएंगे, आपको दो नंबर मिलने वाले हैं। तो पास होने के लिए विद्यार्थियों को बहुत आसान पैटर्न बना दिया गया है। सिलेबस भी दोस्तों बहुत आसान आने वाला है, ऐसा नहीं है आपके पास हार्डली सिलेबस आएगा। सेक्शन सी में विद्यार्थियों को पास होने के लिए बेहतरीन मौका है, पंद्रह क्वेश्चन केवल दस करने हैं और प्रत्येक छः नंबर का रहने वाला है। सेक्शन डी में एक क्वेश्चन आपको वहां पे अटेम्प्ट करना है जबकि तीन की चॉइस मिलेगी। इससे पहले दो करने होते थे, तीन की चॉइस मिलती थी और दस नंबर के वो क्वेश्चन रहने वाले हैं। अस्सी मार्क के जो क्वेश्चन पेपर मिलते हैं फार्मेसी वाले विद्यार्थियों के लिए, उनका भी पैटर्न कुछ इसी प्रकार से डिफरेंट किया गया है विद्यार्थियों के पास होने के लिए। जैसा आप देख सकते हैं 2022 के एग्जाम में किस प्रकार किया गया है, एमसीक्यू सेक्शन ए में, सेक्शन बी में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, इसी प्रकार सेक्शन सी में शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। तो बहुत आसान यहाँ पे उनके लिए पैटर्न बनाया है। सेक्शन डी में भी चार में से दो ही क्वेश्चन करने हैं, तो इसलिए बहुत आसान क्वेश्चन है। इसी प्रकार 50 नंबर के जो क्वेश्चन पेपर है डी वोकेशनल कोर्सेज के लिए, उनके जो रिवाइज पैटर्न है ये भी आप देख सकते हैं। कोई भी 10 क्वेश्चन करने हैं, 10 में से पहला जो सेक्शन है। इसी प्रकार सेक्शन बी में कोई भी चार क्वेश्चन करने हैं, आठ आपको मिलने वाले हैं, पाँच पाँच नंबर के रहेंगे। इसके अलावा सेक्शन सी में जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन रहेंगे, दो क्वेश्चन मिलेंगे, एक आपको अटेम्प्ट करना है, प्रत्येक दस नंबर का रहने वाला है। तो ये आप देख सकते हैं बहुत ही आसान पैटर्न दिया है। फर्स्ट ईयर में जिन विद्यार्थियों के रीअपियर हैं, मैंने पहले भी वीडियो बनाया था, 18 बैच, 19 बैच और 20 बैच के जो विद्यार्थी हैं उनको बोर्ड दो दो मौके दे रहा है। मैंने वीडियो अपलोड किया था, तो उसी के अनुसार यहाँ पे आपके पास फर्स्ट ईयर में जो एनुअल पैटर्न है उस पैटर्न के अनुसार बहुत आसान पेपर होने वाला है, जो कि फर्स्ट ईयर में 60 नंबर का होता है, क्योंकि सेशनल दो हो, हो जाते हैं 40-40 नंबर के, जिसमें से वो 20-20 के अकॉर्डिंग जुड़ते हैं, तो 40 नंबर वहाँ पे आपको मिलने वाले हैं, जबकि 60 नंबर का यहाँ पे क्वेश्चन पेपर आपको मिलने वाला है। तो उन सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत बेहतरीन चांस है, दो मौके मिलेंगे, एक बार मई जून के एग्जाम में, एक बार अभी मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे उनके लिए भी बहुत आसान पैटर्न है। पहला जो सेक्शन है उसमें कोई भी चार क्वेश्चन करने हैं, छः वहाँ पे आने वाले हैं आपके पास, ईच कैरी वन मार्क्स, ये बहुत आसान पैटर्न है। इसी प्रकार सेक्शन बी में attempt any four out of six, छः में से कोई भी आपको चार करने, ये भी एक एक नंबर के रहने वाले। सेक्शन सी में दस क्वेश्चन मिलेंगे, छः क्वेश्चन आपको वहां पे करने हैं, प्रत्येक क्वेश्चन छह नंबर का रहने वाला है। बहुत आसान दोस्तों, इससे आसान पैटर्न नहीं हो सकता है। सेक्शन डी नो चेंज, तो it means section D no change इसलिए लिखा कि सेक्शन सी तक आपका एग्जाम जो है वो ज़्यादातर नंबर यहाँ पे छत्तीस और यहाँ पे चालीस और यहाँ पे चौवालीस, तो it means सोलह नंबर।
आपके बचते हैं, जिसमें आठ आठ नंबर के आपको क्वेश्चन मिलेंगे कहीं कि पहले ऑलरेडी जो था I think वो सेक्शन था आपको कि चार क्वेश्चन वहाँ पे मिलते थे, चार में से आपको दो अटेम्प्ट करने होते थे। जो ड्राइंग का पेपर है 150 नंबर का क्वेश्चन पेपर, उसके लिए भी यहाँ पे बोर्ड ने पैटर्न दिया है। फर्स्ट पैटर्न सेक्शन ए में एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे 10 में से 10 नंबर, सेक्शन बी में 10 में से 10 करने होंगे, सेक्शन सी जो रहेगा 15 में से आपको 10 करने रहेंगे, सेक्शन डी में दस तीन क्वेश्चन मिलेंगे जिसमें से आपको एक करना है, और सेक्शन ई में कोई चेंज नहीं है। तो ये है केवल ड्राइंग के पेपर के लिए। तो इस प्रकार बोर्ड ने उन सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत आसान मौका दिया है जो किसी कारणवश कोविड की प्रॉब्लम की वजह से पढ़ाई नहीं, सुचारू रूप से अपनी पढ़ाई नहीं करने पाए थे, उनके लिए बहुत ही बेहतरीन मौका है। बहुत आसानी से वो पास हो सकते हैं, बहुत आसानी से अच्छे नंबर गेन कर सकते हैं। सभी विद्यार्थियों के लिए ये बहुत बेनिफिशियल है। तो दोस्तों वेल प्रिपेयर रहें, आपको सभी को अपने फाइनल एग्जाम्स के लिए very best of luck. Thank you दोस्तों।